दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि फेस्बुक पर 3D मोसन फोटो कैसे अपलोड कर सकते हैं नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अभी शेक आप देख रहे हैं टेकनिकल अभी अंदर तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों अगर आप फेस्बुक लाइट यूज करते हैं तो आप 3D फोटो नहीं अपलोड कर पाएंगे 3D फोटो अपलोड करने के लिए आपको ये जो स्क्रीन पर दिख रहा है ये वाला फेस्बुक आपको इंस्टॉल करना होगा तो आप लोग अपनी फेस्बुक को ओपेन करेंगे तो यहां पे देखिए राइट साइड में आपको 3 लाइन दिखेंगी आपको इसपे क्लिक कर देना है जब आप इसपे क्लिक करेंगे तो आपको स्कॉल करके नीचे आना है आपको इस पे क्लिक करना है जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा स्कॉल करके आप नीचे आईए यहाँ पे आपको वीडियो और फोटो सेटिंग में एक option मिल रहा है Reduce 3D Photo Motion का तो आपको इसे on कर देना है इसके बाद में आपको back आना है back आने के बाद में आप यहाँ पे देखिए आपको फोटो का option मिल रहा है आपको इस पे क्लिक कर देना है जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप वो फोटो सेलेक्ट कर लेजिए जिसे आप 3D में अपलोड करना चाहते हैं तो जैसे हम यह photo select कह लेते हैं और यहाँ पर देखिए यहाँ पर public done कर देते हैं यहाँ पर देखिए आप लोग option मिल रहा है आपको edit के पास में make 3D का तो आपको भी यहाँ पर make 3D का option मिलेगा दोस्तों अगर आपका mobile 3D support नहीं करता है तो आपके mobile में यहाँ पर make 3D का option नही हो जाएगी इसके बाद में आपको यहाँ पर post कर देना है दोस्तों हमारी photo 3D में upload हो चुकी है अब आपको left side में जो profile का option मिल रहा है आपको इस पर click करेंगे आपको scroll करके नीचे की तरफ आना है तो यह देखिए हम लोगों ने जो photo upload की है वो आपको यहाँ पर show हो रही है तो इसमें आपको 3D का effect देखने को मिल जाएगा यह देखे जिस तरीके से आप उपर नीचे की तरफ इसकॉल करेंगे उस तरीके से यह हिलती हुई आपको नजर आएगी photo तो इस तरीके से आप अपने facebook पर 3D photo upload कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको सबसे कम समय में बहतर और सटिक जनकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल अभी अंदर को सब्सक्राइब कर लें फिर मिलते हैं एक न्यूट टेक की वीडियो के साथ धन्यवाद